हेलो एब्रीवन वेलकम तू मैं चैनल अर्चना फैशन डिजाइनर तो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग आप सभी लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे तो देखे फ्रेंड से बहुत आसान सा बुनाई डिजाइन लेकर आई हूं अगर आप लोग विगिनर्स हैं नया नया बुनाई करना सीख रहे हैं बुनाई करना आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगता है तो आप इस डिजाइन को पैटन को ट्राय कर सकते हैं बहुत आसान है वेगिनर्स है तो भी से बना पाएंगी ठीक है सिर्फ चार सलाईयों में बुनाई डिजाइन बनके कंप्लिट हो पंदे लेके इस डिजाइन को उल्टी तरफ से जाने की रॉंग साइट से स्टार्ट करेंगे और मेरी पैटन की फर्स्ट रो है ठीक है तो देखें यहां पर पहला पंदा एज स्टिच का हम ऐसे उल्टा बना लेंगे इसके बाद धागा पीछी ले जाएंगे दो फंदा ह हमने बनाए दो फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा यही हम रिपीट करेंगे तो फंदे सीधे एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा वन जूड़ एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा वन जूड़ एक फंदा उल्टा ठीक है नागा पीछी दो फंदा दो फंदा सीधा एज स्टिच को उल्टा बना लिए इस तरह से हम ने ये रो बन बना लिए अब रो टू पर आ गए है पहला फंदा आप स्लिप कर लिजिए या बुल लिजिए इसके बाद धागा अपने तरफ लाएंगी ये दो फंदा उल्टा बनाएंगी भागा पीछे एक फंदा सीधा दो फंदा उल्टा यही हम बार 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 रिपीट करेंगी अब इस तरह बनाना है दो फंदा उल्टा एक फंदा सीधा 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 एक फंदा सीधा एक फंदा सीधा एक फंदा सीधा दो फंदा उल्टा एक फंदा सीधा दो फंदा उल्टा एक फंदा सीधा एक फंदा सीधा दो फंदा उल्ट पर यह सीधी तरफ है तो सीधा बनाएंगे जिस्ति तो अब आ गए हम अब पेटन की रो नमबर थर्ड पर ठीक है पहला फंदा हम देखो स्लिप कर लेंगे धागा पीछे ले जाएंगे अब फिर से रो बन की तरह बनाएंगे दो फंदा सीधा एक फंदा उल्टा रो बन की तरही बनाना इसे दो फंदा सीधा एक फंदा उल्टा अगर आप लोग ने अभी तक मेरा मेकप बाला चैनल नहीं देखा तो एक बाद देख लीजिए वहाँ पर मैं DIY, Skincare, Haircare, Makeup tutorial के वीडियोज बनाती हूँ तो एक बाद देखिएगा हो सकता है कोई ना कोई वीडियो आपके काम का हो आपको पसंद आए तो प्लीज मेरे उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा जैसे आपने इस चैनल को प्यार सपोर्ट किया है वैसे उस चैनल को ये सपोर्ट कीजिएगा और यहां पर दो फंद सीधा है ठीक है धागा पर तरफ ये दो फंद सीधा था मैंने गलती से एक उल्टा ले लिया था ठीक है एक फंदा उल्टा धागा पीछे फिटो फंद सीधा एक फंदा उल्टा है जिसका रो नमबर फोर पर आ रहा है ठीक है यहां से दिखिएगा पहला पंदा स्लिप कर लेंगे दो फंदा उल्टा बनाएंगे वन तू धागा पीछे अब देखिए यहां पर ये तीन होल बैक जाएंगे ये फंदे को हमें सीधा बनाना है लेकिन ऐसे नहीं देखो ये नीचे वाले होल काउंट करेंगे देखो लाश्ट इस वाले होल से एक ऐसे लूप बनाएंगे और यहां पर रख देंगे अब इस लूप को इस सीधे फंदे के साथ दो का एक कर देंगे बैक लूप से ऐसे कर दिया बस यही रिपीट करेंगे दो फंदा उलटा धागा के पीसरीओ सिधे वाले फंदे पैना उस पर जाना है लास्ट में तीन से लाईयों पहले पिस साथ ऐसे रखे दो का एक कर देंगे ऐसे, दो फंदा उल्टा, one, two, धागा पीछे, देशे देखों, यहाँ लास्ट वाले में एक लूप में कालेंगे, और इसे दो का एक बनाएगे, धागा पीछे, देखों, यहाँ से लास्ट वाले होल में से ऐसे, और इसे, देखों, पेखों, एक लूप में से और इसे, दो फंदा उल्टा, ओजिस्ट्रिच को सीधा बनादे। तो देखे यही चार सलाहिáng आपको बार बार रिपीट करते हुए जाना है ठीक है? इस तरह से बनाना है तो भाइस इस डिजाइन बहुत सुल्दर है और समझना ना समझना आप लोगों के उपर है आपको कैसा लगता है इस डिजाइन बताईएगा जरूर कॉमेंट करके इस तरह से देखिए इस तरह से डिजाइन बनके आएगा आप देख सकते हैं इस तरह से डिजाइन बनके कंप्लीट हो जाता है बहुत आसान है यही चार सले आप रिपीट करते हैं बहुत बहुत आसानी से बहुत इसली बन जाता है बहुत खुबसूरत लगता है तो फ्रेंड्स अबर वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक कर देजेगा और इस जिरूर कीजिएगा चैनल के पहली बार आएं मुझे पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा बैल बटन को और प्रेस कर देजीगा जिसी कि मैं जब वीडियो डालू हुए आपका सब्सक्राइब हो जाएगा तो चलिए फिर मिलते एक से नेक्स्ट वीडियो में शेयर करना मत भूलेगा उत्ता के टाइंग से बाबाई